Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर अमरेला फ्रॉक सिलना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने गले की पट्टी ली है। तो पहले हम यहाँ पर इसको साइड से फोल्ड करके सिलाई लगा लेते हैं। और दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने इसकी cutting करी थी, तो अगर आप लोगों ने cutting की वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग cutting की वीडियो भी ज़रूर देख लें। इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से अमरेला फ्रॉक बनाई है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर मैंने गले की पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर आगे वाले पल्ले को लेंगे और इसके ऊपर गले की पट्टी रखेंगे और रखने के बाद हम यहाँ पर दो पॉइंट का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगा देंगे। इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगा देना है। फिर हमें यहाँ पर दाब सिलाई लगा देनी है पूरे गले में। फिर हम यहाँ पर इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। यहाँ पर हम छोटी सिलाई लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर हम तुरपाई नहीं करेंगे। अगर आप तुरपाई करना चाहती हैं तो आपको यहाँ पर बड़ी सिलाई लगानी है। तो कुछ इस तरह से मैंने गले को भी तैयार कर लिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। फिर हम यहाँ पर पलेटें सिलेंगे। तो पहले हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी निशान लगा लेते हैं और एक इंच चौड़ी हम यहाँ पर प्लेट को सिलेंगे। तो हमने एक प्लेट को सिल लिया है, इसी तरीके से दूसरी प्लेट को भी सिल लेते हैं। तो हमने दूसरी प्लेट को भी सिल लिया है, इसको सीधा रखेंगे। और यहाँ पर मैंने घेर को लिया है, तो घेर की सीधी साइड नीचे की तरफ रखेंगे। फिर हम यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। सिलाई को हम यहाँ पर ऊपर की तरफ इस तरह से रखेंगे और इसमें दाब सिलाई लगा देंगे। तो हमने दाब सिलाई भी लगा दी है और इस तरह से मैंने एक पल्ले को तैयार किया है और इस सेम इसी तरीके से मैंने पीछे वाले पल्ले को भी तैयार किया है। पीछे वाला गला हमारा बड़ा है। तो अब हम यहाँ पर शोल्डर सिलेंगे। तो दोनों की सीधी साइड आमने सामने रख के हमें यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगानी है।
तो एक शोल्डर को सिल लिया है, इसी तरीके से दूसरे शोल्डर को भी सिल लेते हैं। आधा इंच का मार्जिन छोड़ के हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने दूसरे शोल्डर को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसकी फिटिंग करेंगे। तो जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। और नीचे की तरफ हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगाएंगे, ठीक है। तो एक तरफ से मैंने फिटिंग कर दी है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर हमें कट लगा देने हैं, इससे हम जब इसको सीधा करेंगे तो यहाँ पर झोल नहीं आएगी। अब हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी दोनों पल्ले को बराबर करेंगे और यहाँ पर इसकी फिटिंग कर लेते हैं। दो इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगाएंगे और नीचे की तरफ हमें एक इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई लगा दी है। इसमें हमें दोनों तरफ से डबल सिलाई लगा देनी है और यहाँ पर बाजू सिलेंगे। तो बाजू में मैंने जो मार्जिन लिया था तो उतना हमें फोल्ड करना है और फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है और यहाँ पर फ्रॉक में थोड़ी सी सिलाई उधेड़ देंगे बाजू सिलने के लिए। फिर हम यहाँ पर बाजू को लेंगे और बाजू में जो हमारा कट है वो शोल्डर के बीचों बीच रखना है और इस तरह से नापेंगे। नापने के बाद हम यहाँ पर बाजू को सिलेंगे। तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम यहाँ पर बाजू को सिल लेते हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे, डबल सिलाई लगा देंगे इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने डबल सिलाई को भी लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसकी फिटिंग करेंगे। तो जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर हमें सिलाई लगानी है।
फिर हम यहाँ पर फ्रॉक को घुमाकर इसमें डबल सिलाई लगा देंगे। तो एक बाजू हमारी सिलकर तैयार हो गई है और इसी तरीके से हम क्या करेंगे, दूसरी बाजू को भी सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है और इसमें मैंने कुछ इस तरह के लटकन भी बनाए हैं और नीचे की तरफ हम इसमें पीको करेंगे। आप चाहे तो इसको फोल्ड करके भी सिलाई लगा सकती हैं। तो इस तरह से हमारी अमरेला फ्रॉक सिलकर तैयार हो गई है। देखिए इसमें कितना घेर आया है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.